पूरे विश्विक को आतंकी हमलों ने हिला कर रख दिया है मुठी भर लोग मासूम जिंदगियों से खिलवार कर रहे हैं लेकिन केर वल की नजर में मिलावट करने वाले उन आतंकवादियों से जादा खतरनाक हैं जिनका जहर पूरी जनरेशन के खून में दौर रहा है कुछ दिन पहले न्यूस पेपर्स में एक खबर छपी थी कि एक स्कूल के सारे के सारे बच्चे एक साथ हॉस्पिटल में भरती हो गए कारण जहरीली मिठाई खाना इसमें उन मासूमों का क्या कसूर जब मिलावट करने वाले चंद लोग पैसो के खाते देश की भावी पीडी से खिलवाड कर रहे हैं तो क्या कोई ऐसा तरीका नहीं कि हम इन मिलावट करने वाले आतंकवादियों की कर्टूतों को उजागर कर सके और आज का हमारा यही मकसद है हम करेंगे मिलावट खोरो का परदाफाश The F Factor के आज के एपिसोड में मिठाई का एक टुकड़ा जो खुशी के मौके पर खाते हैं आज वही टुकड़ा हमारी खुशिया चीन लेता है क्यूं? वो मिलावट खोरी का नतीजा है क्या हम मिठाई को मिठाई की तरह खा सकते हैं? जरूर, लेकिन परखने के बाद मिठाई की चुदता जाचने के बाद और इसी में हमारी मदद करेंगी Dr. Jyoti Vora दोस्तों, मैं आपको बता दू कि Dr. Jyoti Vora मुंबई के रुया कॉलेज में Biochemistry, Food Science और Quality Control Department की H.O.D. है, चलिए उनका वेल्कम करते हैं Welcome, Dr. Thank you Dr. कहा जाता है, जो जहर है, वो मीठा होता है और अगर इसी जहर को मिठाईयों में मिला दिया जाए तो कितना मुश्किल हो जाएगा जहर को पहचान पाना शायद यह हमाय सामने एक बहुत बड़ी चुनोती है जिसमें हमें यह सोचना है या यह देखना है कि किस तरह से जहर को मिठाई से अलग किया जाए या किस तरह से पहचाना जाए यहां पर मैं शुरू में ही यह कहना चाहूंगी कि हमारे इंडियन कल्चर में So consumers जो है वो बहुत सारा पैसा खर्च करके best मिठाई या तो घर में बनाते हैं या बाहर से खरीते हैं In that case, if you are buying adulterated sweet meats या adulteration का आपका direct contact हो जाए, it's a very ironic thing Correct, आपने थुर देर पहले सही कहा था कि जो मिठाई है वो आपको एक unadulterated खुशी देती है और अगर उसमें adulteration हो जाए, उसमें मिलावत हो जाए तो एक दुख का महौल भी बन सकता है Absolutely तो इसे किस तरह से पहचाना जा सकता है या किस तरह की adulteration मौजूद होते हैं मिठाईों में मैं तो यह कहूँ कि जो ingredients हैं जिनको मिठाई बनाने में इस्तमाल किया जाता है Those ingredients are stand-alone food material Correct Like milk, rawa, sugar, jaggery, color, all these, either separately or together जो भी adulteration आप दूद में कर सकते हो, normally, वो आप उस दूद में भी कर सकते हो, जो आप मिठाई में मिलाओगी Okay तो starch है, urea है, poor quality, you know, keeping ingredients like, yeah, those can be used Concerning rawa, there's a very interesting test Okay Rawa जो है, यानि सूजी, उससे बहुत सारी मिठाई हैं बनते हैं हलवा बनता है, in fact, काफी religious ceremonies में हम रवे की बनाई ही मिठायां चढ़ाते भी हैं As offerings, as if that is not enough, rawa can be used as a gelling or a solidifying agent और वो पेल कलर का होता है So, you can add it to anything without disturbing the color scheme of that sweet meat Correct In that case, one of the most common ingredients which is used to increase the weight of rawa is iron filings Iron filings? Yes, iron filings are commonly used, ताके उसका weight बढ़े Now, like, मेरे साथ साथ बहुत सारे हमारे दर्शक होंगे, वो सोच रहे होंगे कि अगर ये iron filings हम लोग रोजाना अपने डाएट में ले रहे हों तो इसका हजाद क्या होगा? बहुत ही जादा important hazard है The first hazard is metal allergy अगर iron consume किया जाता है क्योंकि iron तो normally हमारे बोडी में होता है कुछ मात्रा तक It is around 0.34 mg But that iron is a bound form Hemoglobin के साथ वो रहता है But in science, iron is called a one-way metal याने एक बार absorbed हो गया बोडी में तो वो एक्सक्रीट करना या डिसकाड करना बहुत ही मुश्किल हो जागा To generation to generation, it gets carried for a thought Not necessarily the next generation, but certainly your entire lifetime And recurrently, वो iron contamination जो बोडी में है उसकी toxicity देखी जा सकती है Constipation, chronic digestive problems, change in eyesight, you know, skin allergies I can go on naming upper respiratory tract complications यह सब वो iron toxicity से हो सकते है I think यह डराने के लिए नहीं But यह एक awareness के लिए बहुत जरूरी है कि सब लोग यह जाने कि क्या problems हो सकती है इसके द्वारा और मैं एक और point भी आपको बताना चाहती हूं कि यह जो रवा है Generally, it is known as an Indian convalescent food Convalescent means उस diet में जहां कोई बिमार हो, उसकी surgery हो गई हो Old age में, they consume this kind of thing Easily digested Porridge, खीर, इस टाइप के जो components है Easy to digest Correct अगर उस situation में आपने contaminated रवा इस्तमाल किया तो healing effect के जादा complicating effect हो जाएगा patients पे So this is another very important point to be understood जहां आप अपने आपको एक healthy इंसान मनाने के लिए एक healthy होने का attempt कर रहे हैं वहीं आपको बिमारिया पकड सकती है, जकड सकती है Correct That's really amazing और क्या-क्या मिलावत होती है मिठाईों में? सबसे interesting बात क्या है मिठाई के बारे में? एक तो मीठा है, I mean that is understood But when will it be sweet when you eat? Correct उसके पहले organoleptic testing, sensory testing याने mentally आप बूंदी का लड़ू कैसे दिखता है अभी यापे खड़े खड़े आप imagination के तौर पे आप understand कर सकते हैं So color, presentation, shape All these become a very important commercial factor in sweetmeats But उस पूरे presentation में आप agree करेंगी के color becomes a very important center point वो एक orange-ish red color, जो है बूंदी का लड़ू, वह ही represent करता है उसे Correct, and even from our childhood, हम वो color के हिसाब से उसकी identification करते है Now unfortunately, color, अगर हम उसकी थोड़ी से science देके तो It's a chemical molecule So there are again two types, food grade colors certified by the government Certified by the awarding agencies as GRAS And there are certain categories which are available And those colors, which are dyes, you know, coloring paper is good enough Coloring any other material is good enough But you can't use it in food So this is a very important point to be understood I think doctor, जो हमारी discussion है, इसमें बहुत ही interesting mode ले रही है वगर हमें यह आपर लेना पड़ेगा एक छूटा सा बेक Sure दोस्तो आज हम बात करें हैं मिठाई के बारे में और मिठाई किस तरह से जहर में बदलती जा रही है किस तरह से जान्च सकते हैं आप जहर को तो बने रहे है हमारे साथ क्योंकि हम बात करेंगे इसी के बारे में Welcome back after the break दोस्तों अब तक हमने जाना कि मिठाई किस किस तरीके की मिलावर के साथ मौझूद है मार्कित में और किस किस तरीके की हानी पहुचा रही है हमारे शरीर को यहां तक कि मौत के हमें कितने करीब ले जा रही है आएए चलते हैं आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मिठाईयों की मिठास के पीछे के राज डॉक्टर जैसे कि अभी तक हमने जाना कि मिठाईयां बहुत टेस्टी होती हैं दिखने में बहुत सुंदर होती हैं और एक अलग तरीके का साटिस्फाक्शन देती हैं तूँ मगर इसकी जो हानी है इसके बार में थोड़ा और ख्लेरिफिकेशन दिया जैसे में कह रही थी कि इस अ केमिकल मॉलेकूर कोई भी कलर कंपोनेंट इसकेमिकल मॉलेकूर ग्रेड नौन फूड ग्रेड हो और मिठाई में इसका इस्तिमाल हो तास बाद नूस और आफ यह एर असांपल ऑफ असर्टिफाइड कासिनोजें इसको पाइड कासिनोजें यहने थूर्ण रिसर्च इस चंक्लूजवली अंडिस्टूट की मेटिनल येलो इस अ कासिनोजें इसको कलर अगर आप देखेंगी तो इस एक्षाटली थे सेम कलर केसर अन हल्दी करेक्ट तो इस अ कॉमन एडल्टरिंट यूज़ इन स्वीट मीट्स यह है दूद का सैंपल केसरी दूद जो आजकल बहुत फिर्मस भी है केसरी दूद या फलूदे का बेस या इवन गोला चोटे बच्चे काते हैं हमने सबने बच्वन में खाया है आज भी खाते हैं? Of course अगर किसी दुकान में जाके आपको बहुत ही सस्ती मिठाई दिखाई दी या उन्होंने बेची जो आपके calculation और आपके understanding से बहुत ही दूर है then my suggestion is please don't buy it क्योंकि to maintain that price line they are most unscrupulous जादा से जादा adulterated ingredients इस्तमाल करते हैं और इस वज़ा वो कीमत इतनी कम है कम होती है तो देखने चाहे तो मिठाई कोई mandatory menu ingredient नहीं है हर दिन हर meal में खाने के जरूरत नहीं है अगर आप चार बार खाने के जगद दो बार खाएं बट अच्छी quality की खाएं then it is good for the health of the family ये तो बात हो गए कि आप खरीदारी सोच समझ के करें प्रॉपरली जाच कर चीजे लें एक और चीज है जो मिठाईों के बार में काफी famous है उसके look के बार में काफी famous है वो है चान्दी का वर्क उससे वो जो मिठाई है उसका जो look है उसका जो जो उसकी presentation है काफी जादा बढ़ जाती है सुन्दर हो जाती है क्या उसमें भी मिलावत होती है हाँ हाँ बिलकुल क्यूंकि वो जो चान्दी का वर्क है it has a metallic look तो काफी बार एकदम micro-thin, tin sheets alloys of metal that kind of things are used to put the you know adulterated kind of presentation on the metal yes, tin yes, I think that you hear a lot of attention that we had to know a little while ago that in Rave, there are iron filings on the metal, there are alloys and tin sheets it is so dangerous it is extremely dangerous and I think that the metal and small children especially say that if it is a chemical you can buy it so as a mother, as a parent as a housewife, one has to explain all these things and observe the upbringing in such a way that the child will understand that everything that looks good is not good not at all not at all if you have a milk you can buy it and the liquid component is removed so the extract is correct so in reality a lot of blood is used to make a small amount of Khoya very true naturally Khoya will be very very expensive so it is the easiest to adulterate correct so again the same thing starch potato you know extract very poor quality corn starch extract you can put it in it and even filter paper like I told you it is a very fine minced filter paper you can put it in it and the texture of the Khoya will add it and it will be you can carry out a simple test like we showed with iodine and all that iodine tincture yeah and then at the end of it your senses fully depend correct the organoleptic not only 5 senses tangible but also 6 senses intuition correct so when you go shopping concerning food and when you consume food if you get a bad feeling about that food item then please don't have it okay that was an amazing point that you have to use the whole sensory organs that you have to use the whole sensory organs that you have to use whatever you are buying whether it is mint or anything you have to take it take it take it and then taste it and see how it feels correct today our discussion was very fruitful because our discussion was very fruitful we had a lot of ideas that we should so thank you very much doctor my pleasure please